मेरा भारत महान, मैं एक भारतीय हूँ।
मैं आज आपके साथ एक सरल परंतु अति महत्वपूर्ण वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, टॉपिक पर विचार शेयर करने जा रहा हूँ। हम सभी भारतीय हैं। हमें हमारे भारत की भौगोलिक स्थिति की जानकारी अच्छे से होनी चाहिए। हमें जानकारी होनी चाहिए कि भारत की सीमाओं से लगकर देश, सागर, खाड़ी, महासागर क्या-क्या लगे हुए हैं। ना केवल इतना ही, बल्कि हमें यह भी नॉलेज होना चाहिए कि वे कौन-कौन सी दिशाओं में आते हैं। अगर हम एक सच्चे भारतीय हैं और एक इंटेलिजेंट पर्सन हैं तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम अपनी India के बारे में, अपने भारत के बारे में इस जानकारी को समझें और याद करें। और जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं यह एडवाइस करूंगा, सलाह दूंगा कि वे मार्केट से जो खाली मैप्स India के आते हैं, भारत के आते हैं, पहले इस एपिसोड को सुनें और उसके बाद में मैप को भरने की कोशिश करें। मैं आपको बता दूं, कोई भी मैप हो, चाहे वह वर्ल्ड मैप हो, चाहे वह India मैप हो या किसी स्टेट विशेष का मैप हो, और यहाँ तक <clears throat> कि यदि आपने अपने हाउस का भी मैप बनवा रखा है तो वह चाहे मकान का ही नक्शा क्यों ना हो, हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखिए, मैप वही सही होता है जिसमें यदि हम मैप को टांगे दीवार पर तो अपवर्ड यानी ऊपर की तरफ नॉर्थ हो, उत्तर हो। जब हम India मैप को भी अपनी वॉल पर टांगते हैं तो हमें मालूम पड़ेगा कि ऊपर की तरफ नॉर्थ होगा, राइट में ईस्ट पूरब होगा, बॉटम में साउथ दक्षिण होगा और लेफ्ट साइड में पश्चिम होगा। हम सबसे पहले जो आपको जानकारी देने जा रहे हैं वह यह है कि हमारे देश की सीमा से जो लगा हुआ एक महत्वपूर्ण देश है जिसकी चर्चा आए दिन अखबारों में, टीवी पर बनी रहती है, वह है पाकिस्तान। हमारे भारत के उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान है, जो कि गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख से जुड़ा हुआ है, इसकी सीमाएं जुड़ी हुई है। यदि हम इसी डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं, यानी कि नॉर्थ वेस्ट में, तो पाकिस्तान के ऊपर हमें अफगानिस्तान मिलेगा। अब हम क्लॉकवाइज चलते हैं तो हमारे भारत के नक्शे में उत्तर में जहां जम्मू कश्मीर है, वहीं पर हमें एंडिंग पॉइंट पर लद्दाख मिलेगा। उसके बाद जैसे ही हम थोड़ा सा टर्न करते हैं राइट में क्लॉकवाइज, तो नॉर्थ ईस्ट में हमें चाइना, जो एक बहुत बड़ा देश विश्व में है, वो हमें मिलेगा। और चाइना जो लगा हुआ है यह लद्दाख से, हिमाचल प्रदेश से, उत्तराखंड से, नेपाल से लगा हुआ है। आगे हम बढ़ते हैं तो हम ये पाएंगे कि हमारे नॉर्थ ईस्ट में उत्तराखंड से लगा हुआ, बिहार से लगा हुआ, यूपी से लगा हुआ जो एक और देश है वो है नेपाल, जिसकी राजधानी काठमांडू काठमांडू है। पशुपतिनाथ का विश्व प्रसिद्ध मंदिर वहाँ स्थित है। इसके राइट में जब हम पूरब दिशा की तरफ चलते हैं तो हमें मिलेगा भूटान, और फिर उसके बाद में नीचे की तरफ जब उतरते हैं तो लगभग हमारे भारत के पूरब में बांग्लादेश स्थित है।
उसके ठीक नीचे जब हम चलते हैं, कहने का मतलब है दक्षिण पूर्व, दक्षिण और दक्षिण पश्चिम, ये जो तीन दिशाएं हैं, ये तीनों दिशाएं हमारे भारत की पानी से घिरी हुई है और बहुत बड़ा जल का स्रोत यहाँ पर बने हुए हैं। ईस्ट साउथ में बंगाल की खाड़ी है, साउथ में इंडियन ओशियन हिंद महासागर है और साउथ वेस्ट में अरब सागर है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात ये अरब सागर से मिले हुए हैं। ठीक दक्षिण में यदि हम जाते हैं, हमारे भारत के ठीक दक्षिण में, तो समुद्र की कुछ सीमा पार करने के बाद हमें श्रीलंका देश मिलेगा। मुझे उम्मीद है कि जो संक्षिप्त परिचय मैंने यहाँ पर आपको ना तो कर्क रेखा के बारे में बताया है, ना ही देशांतर या अक्षांश रेखाओं के बारे में बताया है, ना ही राज्यों के बारे में, ना यूनियन टेरिटरीज के बारे में, ना चीन की दीवार के बारे में और ना ही पाकिस्तान से जो सीमा लगी हुई है उसको क्या कहते हैं उसके बारे में। जस्ट मैंने जो आपको शेयर किया है नक्शे के साथ में, भारत के नक्शे के साथ में जो बात शेयर की है, हमें मोटे तौर पर ध्यान होना चाहिए <clears throat> कि अगर मैं राजस्थान में हूं तो मेरे राजस्थान के उत्तर पश्चिम में कौन सा देश स्थित है। यदि मैं राजस्थान में हूं तो मेरे राजस्थान के उत्तर पूर्व में कौन सा देश है। यदि मैं राजस्थान में हूं तो मेरे राजस्थान के पश्चिम दक्षिण में कौन सा सागर या महासागर है। हमें इस चीज़ की जानकारी होनी चाहिए। हम खूब अच्छे से जानते हैं कि इन दिशाओं का ज्ञान हमें अपने मोबाइल में जो कंपास लगा हुआ है उससे भी हो जाता है, और जो ज्योग्राफी के विद्यार्थी है उनके पास में तो कंपास वैसे भी होता है, उससे जो अलग से कंपास एक इंस्ट्रूमेंट आता है उससे हो जाता है। मैं तो हर स्टूडेंट और हर व्यक्ति जो समझदार है उसके लिए यही सजेस्ट करूंगा कि उसको अन्य स्टडी मटेरियल के साथ साथ एक कंपास भी अपने स्टडी रूम में डेफिनेटली रखना चाहिए, एक कंपास रखना चाहिए, एक मैग्नेट रखना चाहिए, चाहे वह बार मैग्नेट हो, हॉर्स शू मैग्नेट हो या अन्य कोई मैग्नेट हो, लेकिन आपके पास में होना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि भारत की जो भौगोलिक स्थिति है, एकदम सामान्य परिचय, एकदम सामान्य परिचय आपको मैंने दिया, लेकिन ये सामान्य तब है जब आप इसके बारे में पहले से कुछ जानते हैं। यदि आप पहले से कुछ नहीं जानते हैं तो मैं समझता हूं कि यह छोटा सा टॉपिक भी स्टूडेंट के लिए, आपके लिए एक बहुत ही जटिल टॉपिक हो जाएगा और बार-बार आपको हमारे India मैप को, भारत के नक्शे को देखना पड़ेगा। जय हिंद, जय श्री कृष्ण।